हमारी बॉलिवुड इड्नेस्ट्रिया जिस मुकाम पर है वहाँ इसे पहुंचाने के लिए इन अब नित्रियों का भी बड़ा योगदान है जिनोंने अपने दमदार एक्टिंग से हर फिल्म को हिट बना दिया और बॉलिवुड को नए मुकाम पर पहुंचा दिया इन अब नित्रियों ने हर तरह की फिल्मों में बड़ी आसानी से काम किया और इन फिल्मों को एक अलग लेवल दे दिया लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं बॉलिवुड को नया मुकाम देने वाली इन अब नित्रियों के रियल लाइफ पती काफी हंसम और स्टालिश हैं ज जिन्दगी भले ही इनकी उम्र में साल का इजाफा कर दे लेकिन माधुरी दिक्षित आज भी बेपना हुसन के मलिका है इन्हों ने अपने करियर में बहुत से हिट फिल्में बॉलिवुड को दी और एक ऐसा मुकाम हासिल किया जिसे आज के भिनेत्रियां अपने लिए लेकिन आज भी इन दोनों के बीच में पहले जितना ही प्यार है आज इन दोनों के दो बेटे है एरिग और रायन इन दोनों की शादिये का रेंज मेरीज थी दरऊसल माधुरी की पहन जो अमेरिका में रहती है उन्होंने इन दोनों का रिष्टा फिक्स कराया था उस समय मादूरी के बारे में बिल्गुल नहीं जानते थे इन्हें नहीं पता था कि मादूरी एक फेमस एक्टरस है और जब इन्हें ये बात पता चली तो उन्होंने इनकी फिल्म देखी और इनकी इसी बात से मादूरी बहुत प्रभावित हुई एक अलोती ऐसी भनित्री है जिनने मशूर कॉमेडिन चार्ली चैपलीन का करदार बड़ी खुबसूर्ती से निभाया और अपने इस करदार के साथ काफि प्रसिद्ध हो गई बेशा की इस दुनिया में नहीं है पर आज भी चांदनी बनकर बॉलिवड में रोशनी फैला रही है लेकिन अगर बात करें इनके पती की तो इनके पती का नाम बूनी कपूर है जो एक फिल्म निर्माता है इन्होंने मिस्टर इंडिया तेवर और रूप किरानी चोरों का राजा वज जुदाई जैसी हिट फिल्मों का निर्मान किया इन दोनोंने 1996 में शादी की जिंदेगी पर साथ रहे इन दोनों की दू बेटिया है जानवी और खुशी बॉलोड की खुबसूरत अभिनेत्रियों में से एक अभिनेत्री रंभा जिन्होंने बहुत सही सूपर हिट फिल्मों में काम किया और खुद को एक सफल अभिनेत्रियों रूप में स्थापित किया इन्होंने जादातर फिल्मों में सल्मान खान के साथ काम किया, जिनकी कैमेस्ट्री को दर्शों को ने खूब पसंद किया, कुछ सालों बाद इन्होंने अपने फिल्मी करियर को विराम दे दिया, अगर बात करें इनके पती की तो इनके पती का नाम इंद्र पत्मनाथन है, दो बेटियां लावर्ण ने हो शाशा और एक बेटा जिनका नाम शिविन है। वर्तमान में कैनेडा में रहते हैं और अपने परिवार के साथ खुशाल जिन्दी की बता रही है। नमबर दो मिनाक्षी शिशाद्द्री नमबे के दश्यकी सूपरेड अदाकरा मिनाक्षी शिशाद्द्री ने 17 साल की उम्र से मिस इंडिया का खिताब अपने नाम किया था और साथ ही बॉलिवोड में अपनी दमदार अदाकारी और खुबसूरती के बल पर खुब नाम कमाया। लेकिन इतनी उचाईयों तक पहुचने के बाद इन्हों ने फिल्म इंडस्ट्री को आलविदा कह दिया। लेकिन अगर बात करें इनके पती की तो इनके पती का नाम हरी मैसूर है। इन्हों ने सत्तर और अश्ट्री के दशक में बॉलिवड में अपने खुबसूरती और अभिने का जादू बिखेरा और सभी दिलों पर छागी। जहां एक्ट्रेस कई फिल्में करने के बाद एडल्ट सीन देने से कतराती थी, वहीं एपनी फिल्मों में कई बार बोल्ड सीन दे चुकी हैं। लेकिन अगर बात करें इनके पती गी तो इनके पती एक जाने में प्रडिउसर हैं जिनका नाम प्रदीप शर्म हैं जिनने सभी तू तू शर्मा के नाम से जानते हैं। इन्होंने ऐसा प्यार कहां अमिरी घरीबी, राज कुमार, मर मिटेंगे और घर वाली, बाहर वाली जैसी हिट फिल्मों का निर्मान किया।